दोस्तों, आप सभी का सपना है सचिवालय सहायक बनने का, तो आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आखिरकार दोस्तों वर्षों का मांग पूरा हो गया। तो चलिए फटाफट आप सभी देखिए और देखिएगा दोस्तों, आप सभी तो बहुत ही बड़ा बदलाव हुआ है, ये कोई साधारण बदलाव नहीं है। तो चलिए फटाफट आप सभी ऑफिशियल नोटिस देखिए, क्या कुछ बदलाव हुआ है, अब कैसे क्या भर्ती होगी, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को फुल डिटेल्स जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहले तो आप ये जानना चाहते हैं कि अब जो नई वैकेंसी है, नई वैकेंसी के बारे में, तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप सभी फुल डिटेल्स जानकारी इस वीडियो में देखिए। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से आप सभी ऑफिशियल नोटिस देखिए। ये रहा दोस्तों आपके सामने ऑफिशियल नोटिस। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार गजट बिहार सरकार द्वारा प्रकाशित। तो यहाँ से आपको सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से समझना है। और सबसे मेन आप ये जानना चाह रहे हैं कि अब जो नई अभी वाली जो भर्ती है, नई वाली जो वैकेंसी है, इसमें कैसे क्या सिलेक्शन होगा, कब तक वैकेंसी आ रही, इन सभी चीज़ों के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले आप डेट तो 17 नवंबर 2023, यानी ये देखिएगा गजट जो है ना बिहार सरकार का गजट, ये देखिएगा तो 17 नवंबर 2023 यानी अभी ये पब्लिश्ड हुआ है। और हम आप लोगों को इस वीडियो में फुल डिटेल्स में सभी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं। और आप सभी ये बताइए, आप में से कौन-कौन सचिवालय सहायक वैकेंसी की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, फटाफट कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पर देखिएगा बिहार विधानमंडल द्वारा यथापारित का निम्नलिखित अधिनियम, जिस पर माननीय राज्यपाल द्वारा 16 नवंबर 2023 को अनुमति दे चुके हैं, इसके द्वारा सर्वसाधारण को सूचना के लिए प्रकाशित किया जाता है। देखिए दोस्तों, बिहार में कोई भी जैसे या फिर कहीं भी सरकार से संबंधित जो भी नया नियम देखिएगा लागू होता है तो ये सबसे पहले गजट में पब्लिश किया जाता है। तो ये जो है ना सचिवालय सहायक से संबंधित है। तो यहाँ से चलिए आप सभी फुल डिटेल्स में देखिए, फिर आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये देखिएगा, तो इसके बाद अगला दूसरा नंबर पेज है। अब यहाँ पर देखिएगा ना 17 नवंबर 2023 बिहार गजट और बिहार अधिनियम 14 2023, बिहार सचिवालय सेवा संशोधन अधिनियम 2023। तो अभी तक जो दोस्तों सचिवालय सहायक वाला था ना, उसमें बदलाव हुआ है। तो क्या कुछ बदलाव हुआ है सभी चीज़ों के बारे में चलिए आप अच्छे से समझ लीजिए। और आप सबसे पहले तो ये बताइए कि आप में से कौन-कौन न्यू वैकेंसी की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, आप में से किसका किसका सपना है सचिवालय सहायक बनने का, फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए। अब चलिए यहाँ से डिटेल्स में देखिए आप सभी। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों बिहार सचिवालय सेवा अधिनियम 2007। तो यहाँ पर देखिएगा अभी जो नियम जो कुछ चल रहा था 2007 एक्ट के अनुसार, इसमें बहुत सारे संशोधन भी हुआ है, एग्जाम पैटर्न और भी बहुत सारी चीज़ों को लेकर समय समय पर। तो ये जो 2007 वाला था बिहार अधिनियम 3 2008 को संशोधित करने के लिए अधिनियम प्रस्तावना। तो चूंकि बिहार सचिवालय सेवा के सहायक का पदनाम सहायक, तो अभी क्या होता था दोस्तों बिहार सचिवालय सेवा के अंतर्गत देखिएगा पोस्ट का जो नाम था सहायक असिस्टेंट का, लेकिन यही जो पोस्ट है दूसरे राज्य जैसे बगल वाले राज्य झारखंड में देखिएगा तो वहाँ पर जो पोस्ट था ये एएसओ यानी कि असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर। और आप सेंट्रल में भी देखिएगा, केंद्र सरकार में भी सीजीएल संबंधित जो पोस्ट होता है एएसओ का पोस्ट होता है, यही सेम ही पोस्ट है, दोनों का काम सेम ही है। और बिहार में इसका नाम था सहायक, तो अब यहाँ भी नाम बदल करके हो गया है सहायक परशाखा पदाधिकारी। यानी जब आप अब सचिवालय सहायक बनिएगा या फिर पहले से भी अगर आप इस पोस्ट में हैं तो अब आपका पोस्ट सहायक नहीं हो करके जो नाम रहेगा पोस्ट का सहायक परशाखा पदाधिकारी यानी कि असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर पोस्ट यहाँ पर नाम हो गया। और ये देखिएगा दोस्तों, ये देखिएगा तो कई सालों से सचिवालय सेवा संघ जो है मांग किया जा रहा था कि इसका पदनाम चेंज किया जाए, क्योंकि हर जगह ये जो पोस्ट है सहायक वाला, सहायक परशाखा पदाधिकारी हो गया। तो अब देखिएगा फाइनली बिहार में भी हो गया। अब इससे आपको फ़ायदा क्या होगा, तो इससे दोस्तों आप लोगों को बहुत सारे फ़ायदा होने वाला। पहला चीज़ तो प्रमोशन में, क्योंकि देखिएगा पहले क्या होता था असिस्टेंट से जो आप बनने यहाँ पर प्रमोशन जो होता था सेक्शन ऑफिसर में, अब यहाँ पर सहायक परशाखा पदाधिकारी एएसओ वाला पोस्ट हो गया। इसके बाद आपका प्रमोशन यहाँ पर होगा सेक्शन ऑफिसर यानी कि एसओ वाले पोस्ट में। तो फाइनली देखिएगा ये तो बिहार विधानमंडल यानी कि विधानसभा विधान परिषद से ये देखिएगा तो पहले ही एक सप्ताह पहले ही वहाँ से पारित हो गया था और राज्यपाल के मोहर लगने के बाद फाइनली ये देखिएगा तो अधिनियम लागू हो गया है। तो इसके बाद देखिएगा 2007 में संशोधन किया जाना आवश्यक है, तो संक्षिप्त नाम बिहार सचिवालय सेवा संशोधन अधिनियम 2023 कहा जाएगा। इसका विस्तार संपूर्ण बिहार राज्य में होगा। और बिहार सचिवालय सेवा अधिनियम 2007 में जहां पर जो है सहायक का जो शब्द अंकित है उसके स्थान पर सहायक परशाखा पदाधिकारी यानी कि फाइनली पोस्ट का नाम अब बदल गया। तो चलिए ये तो हो गया, आप यहाँ से आपको समझ में आ गया कि यानी जो बिहार सचिवालय सहायक वाली जो भर्ती थी अब ये सहायक परशाखा पदाधिकारी वाला पोस्ट हो गया। और ये देखिएगा तो भर्ती किस माध्यम से आएगी, क्या बीपीएससी के माध्यम से आएगी या फिर बीएसएससी। तो देखिए दोस्तों आप सभी इसको लेकर बिल्कुल क्लियर ही, ये जो भर्ती जब भी होगी ना बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बीएसएससी आयोग के माध्यम से, और इसके बाद एग्जाम का पैटर्न क्या कुछ इन सभी चीज़ों में भी बदलाव होगा, सभी चीज़ों के बारे में आपको एक एक करके क्लियर कर रहे हैं। और यही चीज़ देखिएगा तो यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है असिस्टेंट पोस्ट के जगह पर क्या हो गया, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यानी कि एएसओ वाला ये पोस्ट अब बन गया। तो अब आप बताइए आप में से किसको किसको ये न्यूज़ अच्छा लगा, फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए। अभी देखिएगा तो क्या हो रहा था असिस्टेंट, अब क्या हो गया असिस्टेंट के जगह पर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर। और देखिएगा सिलेक्शन होने के बाद भी तो इसमें देखिएगा नाम में ही तो कितना अच्छा नाम है, सहायक परशाखा पदाधिकारी। सहायक पहले क्या होता था सिर्फ सहायक, इससे क्या लगता था कि कोई नॉर्मल सा जॉब है, अब देखने से ही नाम में ही लगता है कि हाँ कुछ है इस जॉब में। तो ये तो हो गया। चलिए अब बात करते हैं एग्जाम पैटर्न, कब तक भर्ती आ रही है, इन सभी चीज़ों के बारे में।
और देखिएगा दोस्तों तो एक ज़रूरी सूचना आप लोगों के लिए अभी देखिएगा तो छठ और दिवाली के शुभ अवसर पर कोर्स पर भारी छूट चल रहा है तो अगर आप फुल तैयारी करना चाहते हैं तो फटाफट आप सभी एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। अभी क्या है दोस्तों कि कोर्स का प्राइस बहुत ही कम है और अभी आप देखिएगा तो बिहार एसएससी इंटर लेवल आप लोगों के सामने है और यही तैयारी आपको सचिवालय सहायक में भी काम आएगा। तभी क्या है दोस्तों कि सबसे पहले सी जी एल थ्री जो पिछला एग्जाम है उसका फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। तो यहाँ पर देखिएगा पोस्ट नाम ये सब चीज़ें परिवर्तित हो गया है और इसका रिजल्ट भी अब कुछ ही दिनों में दे दिया जाएगा। मैक्सिमम देखिएगा तो एक सप्ताह दस दिनों में, यानी कि इसी महीने संभावना है। ये सी जी एल थ्री जैसे ही कंप्लीट होगा इसके बाद जो अगला प्रोसेस है सी जी एल फोर का प्रोसेस है। अब सी जी एल फोर की वैकेंसी तो इसमें भी दोस्तों आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। यहाँ से आप देखिएगा तो इसको लेकर जो है ना तीस अक्टूबर उन्नीस अक्टूबर का ये लेटर था, आप लोगों को पहले भी दिखाए थे। इस लेटर के माध्यम से ये था दोस्तों कि आगामी चतुर्थ स्नातक स्तरीय वैकेंसी के बारे में कहा गया था और इसको लेकर देखिएगा आप तो 30 अक्टूबर 2023 को बैठक के बारे में कहा गया था। तो ये देखिएगा तो बैठक ये सब चीज़ें कंप्लीट कर लिया गया और इस वैकेंसी के लिए यानी कि इसी साल 2023 में ही हर हाल में ये वैकेंसी आएगी, आपको बहुत ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखिएगा तो आगामी चतुर्थ स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित किए जाने वाले रिक्त पदों को रोस्टर क्लियरेंस के बारे में कहा गया था और इसको लेकर देखिएगा 30 अक्टूबर 2023 को ही बैठक रखा गया था। तो ये देखिएगा बैठक ये सब चीज़ें कंप्लीट हो गया है और यहाँ पर अब ये जल्द से जल्द वैकेंसी बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से आ जाएगी। अब आप दोस्तों ये जानना चाह रहे होंगे कि इसका एग्जाम का पैटर्न क्या कुछ रहेगा, क्या ये बीपीएससी के माध्यम से भर्ती आएगी। तो दोस्तों ये बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से भर्ती नहीं आएगी। बिहार कर्मचारी चयन आयोग जिस तरह से अभी चल रहा है उसी तरह से, और इस बार की जो भर्ती रहने वाली है अच्छे खासे पदों पर, यानी सीटों की संख्या बहुत ज़्यादा रहने वाला है। और कब तक आ रही है तो क्लियर हो गया, यानी इसी साल कुछ ही दिनों में आ जाएगी भर्ती, अब बहुत ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और देखिएगा आप तो सिलेक्शन के लिए दोस्तों सबसे मेन जरूरी है क्वेश्चन बैंक। देखिएगा अच्छा खासा क्वेश्चन बैंक प्रीवियस ईयर से रिपीट होता है, तो जो हम आप लोगों को तैयारी करवा रहे हैं इसमें फुल तैयारी के साथ साथ बिहार में पिछले 20 साल में जितने भी परीक्षा हुए 100 प्लस परीक्षाओं का क्वेश्चन बैंक दो फॉर्मेट में, पहला टेस्ट के रूप में, दूसरा इस तरह से वन लाइनर फॉर्मेट में एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, जिससे आपको मैक्सिमम चीज़ें यहाँ से याद हो जाए और एग्जाम में आप क्वेश्चन बना पाए। तो जाइए फटाफट आप सभी एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। अभी दिवाली छठ का ऑफर चल रहा है तो बहुत ही कम प्राइस पर आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों पैटर्न की रही बात तो यहाँ पर इंटरव्यू ये सब चीज़ें इसमें लागू नहीं होगा। सबसे पहले आपको पीटी एग्जाम देना है जो कि डेढ़ सौ क्वेश्चन टोटल पूछा जाएगा, मैथ रीजनिंग जीके साइंस। दूसरा होता है मेंस एग्जाम और तीसरा चीज़ टाइपिंग। तो ये सब चीज़ें इसमें नहीं होता है, बस पीटी मेंस एग्जाम पास कीजिए। कुछ ऐसे पोस्ट होते हैं स्पेशल जिसमें टाइपिंग ये सब चीज़ें मांगा जाता है, लेकिन सचिवालय सहायक से संबंधित जो पोस्ट है इसमें बस आपको पीटी मेंस एग्जाम पास करना है।
और अभी इंटर लेवल का जो सिलेबस है सेम दोनों का सिलेबस सेम ही है। मेंस में भी डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें दो पेपर होता है, हिंदी तो हिंदी सिर्फ क्वालिफाई है, मेरिट आपका बनेगा डेढ़ सौ वाला जो पेपर है यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन जिसमें पूछा जाएगा इसी के आधार पर। तो यहाँ से क्लियर हो गया, फाइनली पोस्ट नेम बदल गया। अब जल्दी वैकेंसी भी आ रही है, आप सभी जम के तैयारी में लग जाइए। और एक ज़रूरी चीज़ दोस्तों, आप में से कौन-कौन इंटर लेवल का फॉर्म फिलअप कर दिए हैं फटाफट कमेंट करके बताइए, और अगर कुछ समस्या आ रही है तो ये भी आप कमेंट करके बताइए।